मुस्लिम लड़कियों का हिजाब खीचने वालों को योगी की पुलिस ने दी तगड़ी सजा विरोधी दल चाहे लाख दावे कर लें कि योगी आधितनात मुस्लिम विरोधी है भेदभाव की राजमिती करते हैं मुसल्मानों को नापसंद करते हैं मजहब के नाम पर एंकाउंटर करते हैं लेकिन इन तमाम दावों की हवा उस वक्त निकल जाती है जब योगी और उनकी पुलिस टंके की चोट पर फैसले लेती है ये फैसले हिंदो मुसलिम देख कर नहीं बलकि प्रदेश की प्रभावित जनता को देख कर लिये जाते हैं एक तरफ अगर असत का इनकाउंटर होता है तो वहीं दूसरी तरफ अनिल दुजाना को भी ठोका जाता है और इसलिए विरोधी कम से कम ये तो कहना बंद कर ही दें कि योगी सरकार मुसलिम विरोधी है आज एक बार फिर योगी की पुलिस ने ऐसे विरोधियों को करारा जवाब दिया दरसल यूपी की मेरट से हैरान कर देने वाला वीडियो सामने आया यहां पर दो मुसलिम लड़कियां अपने दोस्त के साथ बाजार जा लिए अचानक कुछ मुसलिमों ने इन लड़कियों को घेर लिया इनसे पूछा गया कि ये हिंदू लड़के के साथ कहा जा रही है लड़कियों ने बेहद शालींता से कहा कि आप गलत समझ रही हैं हम लोग दोस्त हैं इसके बाद वहां मौझूद कुछ मुसल्मानों को ऐसी चिड्मची कि हिजाब पहने लड़कियों का हिजाब ही खीच लिया गया धर्म के ठेकेदार बनने वाले कुछ मुसलिम यूबक लड़कियों का वीडियो बनाने लगे हिजाब खीच खीच कर उनका चेहरा कैमरे में दिखाने लगे साथी लड़के को भी खूब भला बुरा कहा गया उसको पीटा गया बहाँ पर मौझूद लोगों में से किसी ने इस पूरे घटना करम का वीडियो बना लिया और अब ये वीडियो सोशल मीडिया परतीजी से वाइरल पूरा है वीडियो में आप कुछ लोगों को ये भी कहते हुए सुनेंगे कि हिंदू लड़के के साथ दोस्ती करोगी ये कैसी दोस्ती है तुम लोगों की वीडियो देखने के बाद अब उन लोगों के खिलाफ कारवाई की मांग हो रही है जिनों ने ऐसा किया ट्विटर पर संजू सिंग नाम के यूजर ने वीडियो को शेर करते हुए लिखा जैश्री राम वाइरल वीडियो फ्रॉम मेरट योगी जी स्टेट इस वीडियो के सामने आने के बाद से ही लोग तरह तरह की प्रतिकरियाएं दे रही है लोग इन मुस्लिमों के खिलाफ सकत आक्शन की मांग कर रही है इसे बीच एक यूजर ने जानकारी दी कि इस मामले में योगी की पुलिस ने एफ आयार कर दी है इतना ही नहीं मेरट पुलिस ने भी अपने ट्विटर हैंडल से इस बात की जानकारी दी है झाल